Smart and Legal Guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के बारे में बताने आया हूं जो CPC code of civil procedure 1908 के अंदर हमारी काम में आती है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी, तो आप वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें नई सीखोगे और अपनी लाइफ के अंदर अपना बेटर इंप्रूवमेंट अपनी वकालत के लिए अपना बढ़ सकते हो। ये एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी स्क्रीन के ऊपर भी मैं शो कर देता हूँ। जैसे कि एप्लीकेशन है order number twenty three rule number one of the CPC code of civil procedure 1908 के अंदर। अब ये एप्लीकेशन का फायदा क्या है, ये एप्लीकेशन कब लगाई जाती है, ये एप्लीकेशन के अंदर मेरे को क्या क्या चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। देखो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन के अंदर ये साफ दिखाई दे रहा है ऑर्डर नंबर 23 और रूल नंबर वन। अभी ऑर्डर नंबर 23 के अंदर ना बहुत सारी कहानियां होती हैं कि अगर प्लेंटिफ जो होता है, जो अपना सूट दायर करता है कोर्ट के अंदर और उसको जो है अपनी पर्टिकुलर कोई भी केस को अगर विड्रॉ कराना है, केस को अगर अपना अबेंडेंट कराना है, केस को अगर कॉम्प्रोमाइज कराना है, तो वो ऑर्डर नंबर 23 की मदद से ऐसा कर सकता है। कानून के अंदर प्रावधान है और कानून उसको अलाउ करता है कि कोई भी दिक्कत नहीं है भाई, आपको अपना केस अबेंडेंट करना है, विड्रॉ करना है, कॉम्प्रोमाइज करना है, करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। मुद्दे वाली बात यहाँ पे हम समझते हैं ऑर्डर नंबर 23 रूल नंबर 1 क्या कहता है। ऑर्डर नंबर 23 रूल नंबर 1 में ना पांच कहानियां हैं। तो पहली कहानी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पहली कहानी हमारी आती है कि अगर प्लेंटिफ जो होता है, जो अपना सूट दायर करता है, उसके पास अधिकार होता है अपने केस को विड्रॉ कराने का, अबेंडेंट कराने का। तो अगर प्लेंटिफ जो है अपने केस को अबेंडेंट कराने का आ, मन बनाता है तो ऐसा वो कर सकता है? जी हाँ, कर सकता है। ऑर्डर नंबर 23 रूल नंबर 1 की पहली कहानी के अंदर यह बता रखा है। अब पहली कहानी के अंदर ना प्रोवाइजो भी बता रखा है। प्रोवाइजो में बोला हुआ है कि अगर जो प्लेंटिफ होगा, अगर वो मान लेते हैं माइनर निकला तब क्या होगा। माइनर आप लोगों को पता होना चाहिए।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत बड़ी अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। जितने भी लोगों को अपना ऑफर के बारे में मिस आउट हो गए हैं या पता नहीं लगा था या फिर लेट पता लगा था, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि मैंने जो अपनी एक सेल इंडिपेंडेंस डे की निकाली थी, वो सेल मैंने आगे फॉरवर्ड कंटिन्यू कर रखी है। बहुत लोगों ने मेरे को बोला था कि सर जो ये सेल है आप दोबारा लेकर आई है, तो इस वजह से मैं आप लोगों के लिए सेल दोबारा लेकर आया हूं। 16 अगस्त, 17 अगस्त, 18 अगस्त और 19 अगस्त तक आप लोग पर्टिकुलर 8000 से ज्यादा लीगल ड्राफ्ट केवल और केवल 349 रुपीस के अंदर अवेल कर सकते हो मेरा smart and legal guidance application download करने के बाद में। और एक बहुत बड़ी जरूरी खबर मैं आपको एक और बता देता हूं कि मैं अपना Indian Evidence Act हमारा नए सिलेबस के साथ में, ओल्ड सिलेबस के साथ में मैं आपको पढ़ाऊंगा। अगर आप अपनी Judiciary की तैयारी कर रहे हो, अपना असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, जूनियर लीगल ऑफिसर की एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, तो ये मेरा नया बैच चालू होने वाला है JLO का 19th ऑफ अगस्त हमारा शाम को 6 बजे हमारी डेली बेसिस पे live class, recorded class, complete syllabus आपको कवर अप करवाया जाएगा, नोट्स आपको मिले जाएंगे, मेंस की तैयारी होगी, टॉपिक वाइज आपके टेस्ट हुआ करेंगे। और मेंस के जो मैं आपको तैयारी की बात कर रहा हूं ना, तो वो जो मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, एक तो क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर फॉर्म के अंदर भी आपको नोट्स प्रोवाइड होंगे, और जो हमारे लेटेस्ट Case Laws होते हैं वो भी मैं आपको कंप्लीट कंप्लीट आपको कराया करूंगा टाइमली बेसिस के ऊपर। तो अभी तक आपने अगर ये ऑफर को अवेल नहीं करा है तो इस ऑफर को अभी के अभी अवेल कर लीजिए, फायदा बहुत लोगों के लिए मैंने प्रोवाइड कराने के लिए इशू करा है। तो आप लोग अपना smart and legal guidance application download करिएगा एंड इस ऑफर को अवेल करिएगा।
कि माइनर इंडिविजुअली अपना केस, इंडिपेंडेंटली अपना केस नहीं फाइल कर सकता है। माइनर अगर कोई प्लेंटिफ है तो उसको किसी अपने साथी की जरूरत पड़ती है, उसको हम कानून के शब्दों में नेक्स्ट फ्रेंड के नाम से पहचानते हैं या गार्जियन के नाम से पहचानते हैं, जो हमारे को ऑर्डर नंबर 23 के सीपीसी के अंदर ये बात को मेंशन करा हुआ है। तो नेक्स्ट फ्रेंड का मतलब कोई भी व्यक्ति जो मेजर है और जो माइनर को जान पहचान उसके साथ रखता रखता है, या कोई भी गार्जियन जो माइनर का देखभाल रखता हो, जो माइनर की प्रॉपर्टीज का देखभाल रखता हो वगैरह वगैरह, तो उसकी मदद से ही माइनर केवल सूट फाइल कर सकता है। तो अगर मान लेते हैं कि माइनर अपना प्लेंटिफ है जो उसने सूट फाइल करा अपने नेक्स्ट फ्रेंड या गार्जियन की मदद से, तो क्या वो अपने सूट को विड्रॉ कर सकता है? यानी माइनर का नेक्स्ट फ्रेंड, माइनर का गार्जियन कर सकता है? जी हाँ, बट इसके लिए हमारी दूसरी कहानी आ जाती है। दूसरी कहानी में हमारे को बता रखा है कि अगर माइनर का नेक्स्ट फ्रेंड या माइनर का गार्जियन सूट को विड्रॉ कराना चाहता है, अबेंडेंट कराना चाहता है, तो उसको पहले एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। जिस बारे में मैं आपको ये बात कर रहा हूं ना एप्लीकेशन के बारे में, तो ये एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। तो माइनर के केस में या कोई इंडिविजुअल मेजर प्लेंटिफ है वो भी अगर केस को विड्रॉ कराना चाहता है तब भी एप्लीकेशन लगती है, ये वाली याद रखना। तो मैं आपको कहानी बताई थी ना ऑर्डर नंबर 23 में रूल नंबर 1 के अंदर पांच कहानी आती है, मैं दूसरी बता रहा हूं। तो एप्लीकेशन पहले लगानी पड़ती है केस को विड्रॉ कराने से पहले, और कोर्ट को सेटिस्फाई करना पड़ता है, कोर्ट को अपनी मन की बात बतानी पड़ती है कि आखिर ऐसी क्या नौबत आ गई है प्लेंटिफ को कि केस विड्रॉ कराना पड़ रहा है, केस को अबेंडेंट छोड़ना पड़ रहा है वगैरह वगैरह। तो दूसरी कहानी में हमने ये चीज समझ ली है। तो कोर्ट से पहले परमिशन लेनी पड़ती है आपको केस को विड्रॉ कराने के लिए। अब यहाँ पे तीसरी कहानी आती है कि अगर मान लेते हैं कि कोर्ट आपकी बातों से सेटिस्फाई हो गया, कोर्ट आपकी कहानी से सेटिस्फाई हो गया, कोर्ट आपके ग्राउंड से खुश हो गया कि चलो भाई ठीक है प्लेंटिफ, तुमने हमारे को अपने मन की सारी बात बता दी है और मैं जज साहब हूं, मैं कोर्ट हूं, मैं तुम्हारी बात से सेटिस्फाई हो गया हूं और मैं तुम्हारे को केस विड्रॉ कराने के लिए परमिशन दे रहा हूं। तो ऑर्डर नंबर 23 रूल नंबर 1 के सब रूल 3 में ये अलाउ कोर्ट कर सकता है। तो जो तीसरी कहानी है हमारी, तो कोर्ट ऐसे ही अलाउ नहीं करेगा, कोर्ट ऐसे ही सेटिस्फाई नहीं होगा। कोर्ट के सामने प्लेंटिफ को या माइनर के केस में गार्जियन को, माइनर के केस में नेक्स्ट फ्रेंड को, कोर्ट के आगे यहाँ पे दो में से कोई भी एक चीज अपनी प्रूव करनी पड़ती है। पहले तो अगर प्लेंटिफ ये शो कर देता है, अरे जज साहब मैं अपने केस को विड्रॉ इसलिए कराना चाहता हूं क्योंकि आ, मेरे पर्टिकुलर केस में ना कोई एक फॉर्मल डिफेक्ट है, या फिर अरे जज साहब मैं अपने केस को विड्रॉ इसलिए कराना चाहता हूं क्योंकि मेरे केस में जो है ना कोई एक सफिशिएंट ग्राउंड है, इसीलिए मैं अपने पर्टिकुलर केस को विड्रॉ कराना चाहता हूं। अब वो ग्राउंड क्या हो सकता है वो मैं आपको आज अभी एप्लीकेशन के बस दो मिनट के अंदर आपको मैं बताने वाला हूं। तो ये तीसरी कहानी होती है। अब इसके बाद अगर कोर्ट के सामने आपकी कहानी प्रूव हो जाती है, कोर्ट खुश हो जाता है, तो order number 23 rule number 1 sub rule 3 में कोर्ट आपको परमिशन दे देता है केस को विड्रॉ करने के लिए, और आपको साथ में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी देता है, एक आपको लिबर्टी भी देता है कि भाई अगर प्लेंटिफ तेरे को लगता है कि तेरे को दोबारा केस फाइल करना है ना, तो इसी मुद्दे पे, इसी पार्टीज के ऊपर, सेम कॉज ऑफ एक्शन के ऊपर तुम दोबारा सूट भी फाइल कर सकते हो। तो कोर्ट एक लिबर्टी भी देता है। तो ये लिबर्टी कोर्ट जब ही देगा जब आप कोर्ट से इज्जत से लीगल तरीके से कोर्ट को अपनी कहानी बताओगे, कोर्ट को खुश करोगे, कोर्ट को फॉर्मल डिफेक्ट के बारे में बताओगे, कोर्ट को सफिशिएंट ग्राउंड के बारे में बताओगे, उसके बाद फिर जो है कोर्ट आपको अलाउ करेगा आपको पर्टिकुलर केस को विड्रॉ करने के लिए, देन ये लिबर्टी दी जाती है। अब चौथी कहानी हमारी ये आती है कि अगर मान लेते हैं कि प्लेंटिफ जो है वो ज्यादा शातिर निकला, कोर्ट ने प्लेंटिफ ने कोर्ट से परमिशन ली नहीं केस को विड्रॉ कराने के लिए, केस को अबेंडेंट करने के लिए, बिना कोर्ट से परमिशन लिए केस को विड्रॉ कर लिया, बिना कोर्ट से परमिशन लिए केस को अबेंडेंट छोड़ दिया, तो अब इस केस में कोर्ट गुस्सा होगा या नहीं होगा? तो चौथी कहानी में ये यही है कि कोर्ट गुस्सा हो जाएगा तो केस तो विड्रॉ हो जाएगा, लेकिन कोर्ट जो है यहाँ पर प्लेंटिफ के ऊपर कॉस्ट लगाएगा कि डिफेंडेंट पागल है, जो डिफेंडेंट हर हियरिंग पे खड़ा हो रहा था आकर, तो तुम प्लेंटिफ डिफेंडेंट को जो डिफेंडेंट का खर्चा बनता है, लॉयर का खर्चा, लिटिगेशन का खर्चा, आने जाने का खर्चा, वो सारा खर्चा प्लेंटिफ जो है डिफेंडेंट की भरपाई करेगा। और कोर्ट जो है प्लेंटिफ को बोलेगा कि तुम दोबारा सेम कॉज ऑफ एक्शन के ऊपर, सेम पार्टीज के ऊपर सूट फाइल नहीं कर सकते। तो ये भी एक हमारी चौथी कहानी आ जाती है। एक पांचवी और आखिरी कहानी यही है कि अगर यहाँ पे एक से ज्यादा प्लेंटिफ हैं, उनमें से किसी एक प्लेंटिफ को केस विड्रॉ कराना है तो वो करा सकते हैं, बिल्कुल करा सकते, एकदम तो नहीं करा सकते, पहले अदर प्लेंटिफ से परमिशन लेनी पड़ती है। अगर बाकी के प्लेंटिफ परमिशन दे देते हैं देन केस विड्रॉ करा सकते हैं, वरना अगर चार प्लेंटिफ है या दो प्लेंटिफ है, दोनों में से एक प्लेंटिफ चाहता है केस करना और एक प्लेंटिफ चाहता है नहीं, नहीं, नहीं केस को विड्रॉ करा लेते हैं, तो दोनों की एक जगह पर सहमति होना जरूरी है, वरना केस चलता रहेगा। तो अब हम एप्लीकेशन के ऊपर बात करते हैं। देखो हमने एप्लीकेशन लगा दी, application under order 23 rule number 1, ये सूट नंबर मिल जाएगा जो मेरा केस इंस्टीट्यूट होगा। फिर पार्टी नंबर ए बी है और वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया का मैंने पार्टी बना रखी है आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि आपको पता होगा कि अगर मेरे को सरकार के ऊपर केस करना होता है तो as per section number 80 of the CPC के अंदर मेरे को दो महीने का नोटिस देना पहले सरकार को अनिवार्य है। दो महीने का मेरे को नोटिस पहले सरकार को देना पड़ता है ताकि सरकार मेरी बात सुन ले और मेरा जो भरपाई है वो सरकार मेरी भरपाई कोर्ट में जाने से पहले मेरी चुका दे। तो अगर मैं आ, सरकार के खिलाफ केस करना चाहता हूं तो मैं पहले नोटिस भेजूंगा, ये कानून के अंदर मैंडेटरी है, ये तरीका आपको ये फॉलो करना पड़ेगा। अगर दो महीने के अंदर अंदर सरकार आपकी बात नहीं सुनती है तब जाके आप सूट फाइल कर सकते हो। लेकिन ये एप्लीकेशन मैंने इसलिए लगाई है क्योंकि मेरे क्लाइंट ने, मैं आपको ऑप्शन के तौर पर बता रहा हूँ, मेरे पर्टिकुलर क्लाइंट ने क्या करा, प्लेंटिफ बन के उसने केस बिना नोटिस दिए फाइल कर दिया। अब पता लगा प्लेंटिफ को, अरे यार मैंने तो नोटिस भेजा ही नहीं, तो वैसे केस में ये फॉर्मल डिफेक्ट है या नहीं है, केस आगे चल के डिसमिस होगा ही होगा। तो इससे बेहतर है मैं केस पहले ही डिस्पोज ऑफ, मैं अपने क्लाइंट का केस पहले ही विड्रॉ करा लेता हूँ। तो उसके लिए मेरे को कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ेगी कि जैसा आप as per section number eighty seventy nine eighty, seventy nine में एक राइट बता रखा है, एट्टी में नोटिस आता है, तो एज पर सेक्शन 80 के अंदर हमारे को नोटिस भेजना चाहिए था पहले सरकार को, वो हमने नहीं भेजा, तो ये हमारी गलती है। तो हम केस को विड्रॉ कराना चाहते हैं ताकि पहले हम नोटिस भेज दें और नोटिस का जब टाइम पीरियड पूरा जाएगा दोबारा फिर हम सूट फाइल करने के लिए आएंगे। तो जैसा आप ये हमारा क्या है, डिफेक्ट है, तो ये डिफेक्ट है तो हम फेल हो गए, हमारा सूट फेल हो, हो जाएगा आगे चल के, तो प्लीज हमारे को परमिशन दे दीजिए, हम केस को विड्रॉ करा लेते हैं। तो प्रेयर भी लगाऊंगा, it is most most respectfully prayed that plaintiff, जो एप्लीकेंट है, may kindly be permitted to withdraw the present suit to institute a suit in respect of the same cause of action after serving notice of section uh, 7980 of the CPC. यहाँ पे एडवोकेट का सिग्नेचर लग जाएगा, एप्लीकेंट का भी सिग्नेचर लग जाएगा, प्लेस, डेट और ये रहा एफिडेविट। एफिडेविट कब लगता है? जब अगर केस माइनर की बात आ रही है, तो माइनर का अपना नेक्स्ट फ्रेंड होगा या माइनर का अपना गार्जियन होगा, अगर वो एप्लीकेशन लगाता है तो वो उसको एफिडेविट लगाना अनिवार्य होता है। उस केस में ये पूरी केस का अपना प्लेंटिफ कौन है, डिफेंडेंट कौन है, यहाँ डिफेंडेंट में यूनियन ऑफ इंडिया आएगा, ठीक है। और जो अपना नेक्स्ट फ्रेंड होगा वो अपने बारे में कहानी लिखेगा कि भैया मैं, मेरा नाम ये है, मैं एड्रेस मेरा ये है, वगैरह वगैरह। यहाँ पे सिग्नेचर हो गए, फिर वेरिफिकेशन होगा, यहाँ पे सिग्नेचर हो गए, फिर ये अपना order number 23, rule number 1, sub rule 3 and sub rule 4। Sub rule 3 मैंने आपको कहानी बताई थी ना कि कोर्ट को सेटिस्फाई करने वाली बात बता रखी है। सब रूल 4 में अगर तुम कोर्ट को बिना सेटिस्फाई करे केस विड्रॉ कर लेते हो तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस तुम्हें फेस करनी पड़ेगी। ये केस हो गया, ये केस मैंने एक्स्ट्रा डाला है, ये आपको अगर आप मेरा बैच जो मेरा एप्लीकेशन के ऊपर है ना लीगल ड्राफ्ट का, तो उसमें ये केस आपको मिलेगा नहीं, ये मैंने अभी डाला है 2017 का सुप्रीम कोर्ट, तो आप ये नोट डाउन करके अपने ड्राफ्ट के अंदर एड ऑन कर सकते हो, ठीक है। तो अगर वीडियो के अंदर जो ये ड्राफ्ट की वीडियो बनाई है आपको समझ में आई है, मजा आया, नया टॉपिक सीखने को मिला लाइफ के अंदर, तो ये वीडियो के अंदर जो जानकारी दी आपको कैसी लगी है प्लीज वीडियो के अंदर मेरे को अपना कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। ऐसी मैं वीडियोस ड्राफ्ट की लाया करूं या नहीं लाया करूं, आप लोग मुझे जैसा बोलोगे मैं वैसा करूंगा। तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर प्लीज जरूर कर दीजिएगा। और लाइक आप लोग नहीं करते हो, मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करा करिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.